आज मैं आपके साथ सेयर करूंगी बैगन भाजा की रेस्पी यह वंगाली डीज से बहुत ही कम समागीरी से बन कर त्यार होती है और बहुत ही कम समय में और खाने में बहुत ही टेस्टी होता है तो हलो दोस्तों मैं हूं सरोज आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल सरोज का चैनल में चले आज की रेस्पी इस्टार्ट करते हैं सबसे बहले हम भाजा का मसाला बनाएंगे मसाले के लिए मैं यह पिलिया है दो से तिन चमच बेसन साथी में मसाले आइड करेंगे आधी चमच हल्दी पावडर एक चमच धनिया पावडर आधी चमच जीरा पावडर और आधी चमच से भी कम काली मिर्च पावडर आधी चमच गरम मसाला आधी चमच से थोड़ा ज्यादा लादिमिक पावडर अपने हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं आप साते मेड करेंगे हम एक चमच आमचुर पावडर या चाट मसाला जो अबलेबर है आप डाल दीए आपके उपर है अब सारे मसालों को अच्छे से हम मिला लेंगे आप चाहिए आप तो अदरे काउडलासन का दरदरा ऊठकर प्रेस्ट डाल सकते हैं हरी मिज बढ़ सकते हैं आपके उपर है अब सारे मसालों कचे से हम मिला लेंगे यहां मैंने सारे मसालों कचे से मिला दिया है जिसके आप देख रहे हैं आप यहां साइड में रखेंगे यहां मैंने भड़ता आप लिया है परे लोकरण साफ कर लिया है अब इसको हम थोड़े मोटे मोटे स्लेशस में कट करेंगे आधा इंची के आऊसमास ने ज्याद मोटा ने ज्यादा पदला इसी तरह हम सारे बेगन को काट गर त्यार कर लेंगे यह देखिए यह हमने सारे बेगन को काट लिया है चाइड में तखेंगे और मसाले में त्यार हो चुका है इसमें क्या करेंगे कि अपने बेगन को इसमें डालेंगे और अच्छे सो कोट करेंगे मसालों में यह देखिए मैंने श्कूट कर दिया है इसी तरह हम सारे बेगन को पूट कर लेंगे अगर आप अधरा कोड़ासन और हरीमिज का पेस्ट डाल रहे हैं तो आप ज्या करें बेगन के स्लाइस में सारे मसाले की साथ मिला कर डाल दे खुड़ासा पानी डाल कर आप वैसे पकोड यहां पर मैंने सुखा मसाला बनाया है अब इसका बेटर भी त्यार कर सकते हैं इसी तरह हम सारे बेगन को लगा कर रख लेंगे बेगन लगाने के वादिसे हम 10-15 के लिए रिष्ट पर रखेंगे इससे क्या हुआ कि जो बेगन है तो आप पानी छोड़ेगा और जो हमारा कि लेगा नहीं इसे 10-15 मिट आप रख दीजिए रिष्ट के लिए यह देखें 10-15 मिट हो चुका है अब देख सकते हैं मसाला जो है कितना अच्छे सेट हो चुका है और बेगन जो है पानी छोड़ दिया है अब बेगन त्यार हो चुका है अब चलिए इसे फ्राइ करेंग कि यह मैंने गैस पर एक फैला हुआ प्वेन रखा है एक चमल ओल डाल देंगे अब तब भी ले सकते हैं पर थोड़ा फैला हुआ ले पेल को थोड़ा से ग्रीज कर लेंगे इस फ्रिम राइट करेंगे अपना आप बेगन वाला भाजा आप एक बार में जितना फ्राइ कर सके रख ले बहुत ही कम तेल में ही बनकर त्यार हो जाता है आप इसे डिप फ्राइ भी कर सकते हैं पकोड़े जैसे लेकिन बेगन भाजे जो है इसे बहुत ही अच्छे लगते हैं जैसे एक शेट्सिक जाएंगे उपर से हम फिर से थोड़ा-थोड़ा ओल लगा देंगे भाजे के उपर यह दिखिए इसी तरह से इसे ही सारे बेगन पर हम लगा कर क्यार कर देंगे यह लगाने के बाद इसको हम लट देंगे दूसरे साइड भी अच्छे सी है क्रिस्पी हो जाए और पक जाए आपको फ्लेम कुछ ज्यादा है अपने हाई नहीं रखना है यह मीडियम रखना है इसे लो फ्लेम भी हम अच्छे से अब बीच-बीच में थोड़ा फ्लेम को लो टू मीडियम कर सकते हैं पर हाई फ्लेम भी कुछ ना करें यह देखे भाजय जो है दूर्ण से बहुत ही क्रिस्पी हो चुका है अब देख सकते हैं बहुत यह अच्छा कलर आ चुका है अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट करेंगे और सेम प्रोसेस इसको भी हम कि दोनों साथ एक रिस्पी होने तक राइ करेंगे जैसे दूसरे स्ट्रेटिक जाएगा हम फिर से ओल लगाएंगे ऑल लागारे से फिर से फल्टेंगे मैंने और भी बैगन के रेश्पी पने चैनल पर दीविए जाकर देख सकते हैं इसका बागर के पकवरी है वैगन की सब्जी है कि अब जाकर देखें आप सभी को बहुती पसंद आएगा बहुत सारे प्रों सारे करेंगे तक हम इसे प्राई कर लेंगे यह देखिए बहुत ही अच्छा कलर आच चुका है अब जैसे इस दून साइट टिक जाएंगे इसको हम निकाल लेंगे तो त्यार है मैं यहाँ पर बहुत ही टेस्टी बैगन भाजा आप पिंजोए किजिए बहुत ही अच्छा लगता है जैसे आपने रेश्पी में देखा बनाना की इतना ही असान है तो आप इसे गर्मा गरम किजिए गर्मा गरम बहुत अच्छा लगते हैं त्यार है मैं यहाँ पर बैगन भाजा अगर आपको इसी कोई वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंटर बॉक्स भी जरूर बताए मैं आपके स बटन दबाते जाए तक कि मेरा नए वीडियो सबसे पहले आपके पास पूचे तो दोस्तों मेरे वीडियो दिखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद तो मिलते हैं फिस एक नई रेश्पी के साम तब तक के लिए बाए दोस्तों